हालो नमस्कार अभिनंदन आभार बहुत बहुत स्वागत है आप सबीका हमारे यूट्यूब चानल आवाज इंडिया पर और आज हम आपको बताने वाले है किसान रिंड मोचन योजना की लाभारती सूची जारी हो चुकी है जहां देश भर में करोना की दूसरी लहर के चलत अठ्वे वस्ता गडबडाई हुई है ऐसे में उत्रप्रदेश सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है तथा किसानों को यूपी किसानकर्ज राहत योजना के तहट राहत देने के लिए ड़ी लिस्ट जारी कर दी गई है जिसमें किसानों को अपना रिंड माफ करवाने की जो है वो सहुलियर प्रदान की गई है यहां आप आदिकारिक वेबसाइट www.upkisankarsrahat.upsdc.gov.in जी हाँ यह इसकी ओफिशल वेबसाइट है यहां आप देख सकते हैं इसी वेबसाइट के जर यही आप अपनी किसानकर्ज माफी की लिस्ट देख सकते हैं तथा इस लिस्ट साथी सुची में है या नहीं है इसके साथ साथ इन एपको बताना चाहेंगे कि जिन किसानों ने लगबग है नौजुलाई 2017 से Assistant का रेड्ज लिया हुआ है यह सारा का सारा माफ करने की बात की जा रही है साथ है किसानों को ब्यारस लगबग 86 लाख किसान ऐसे हैं जिनने उनके फसली रिंड से मुक्त किया जाएगा छोटे तथा सीमान्त किसान जिनने अपना रिंड चुकानें में सबसे बड़ी मुश्किल आती है उन्हें सबसे पहले इस योजना से लाभानवित किया जा रहा है वे किसान जिनके पास दो ह हेक्टेर से कम यानि पांच एकर से कम भूमी है उन्हें इस योजना से लाभानवित किया जा रहा है जिहां यहां लगबग 86 लाख किसान इससे फाइदा लेने वाले हैं इसके तहट लगबग 2.63 लाख छोटे वा तथा सीमान्त किसानों को लाभ पहुँच रहा है तथा इ इन्हें ब्याज में भी छूट मिल रही है यहां पर जी हां तो इस योजना के जर यह किसानों को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास किया जा रहा है उत्रप्रदेश सरकार की और से वे किसान जो अब तक इस योजना के जर यह आवेदन नहीं कर पाए हैं वे भी अब आवेदन कर सकते हैं ओफिशल वेबसाइट के बारे में हमने आपको यहां पर बता दिया है तथा कौन-कौन से दस्तावेज लगेंगे यह भी हम आपको पताना चाहेंगे किसान के पास अपना आधार काड होना चाहिए भूमी से जुड़े हुए सारे कागजात आवेदक क देख सकते हैं आप यूपी किसान कर्ज रहत योजना की ओफिशल वेबसाइट पर जाकर आप घर बैटे ही किस प्रकार से आवेदन कर सकते हैं तथा अपना नाम लाभाती सुची में पास सकते हैं जी हां दोस्तों इसके साथ साथ यदि आपकी सुनवाई नहीं हो रही है तो आप अपनी शिकायत भी हाँ पर दर्ज करवा सकते हैं ओफिशल वेबसाइट पर जाने के बाद आपका होम पेज खुल जाएगा तथा वहाँ पर शिकायत दर्ज करे का ऑप्शन भी आपको मिल सकता है और आपकी शिकायत पर जल्द से जल्द एक्शन भी लिया तो दोस्तों यदि ऐसे बुरे समय में जिहां पूरा देश जहां आर्थिक तंगी से गुजर रहा है करोना की दूसरी लहर के चलते आर्थिक जो अर्थ ववस्ता है पूरी गडबडाई हुई है ऐसे में यदि आपकी सुनवाई नहीं होती है तो किसानों को यहां पर पू लिंडि erit help desk इuh ट्रीट में जमा करवाना है और उसके साथी शिकायत की स्थिति भी आप जान सकते हैं आपके शिकायत पर तुरंध action लिया जाएगा और इसके साथ-साथ आपको अपने पेज में पूछी गई पूरी की पूरी जानकारी जैसे कि अपना मोबाइल नंबर क्याप्चा कोडादी भरना होगा इसे सम्मिट करवाना है तो था आपके सामने आपके आविदन की स्थिति आ जाएगी तो दोस्तो इस परकार से आप देख सकते हैं कि सरकार किसानों को बद्द की है और इत्रपदेश किसानकर्ज माफी में बहुत सहायख सिध हो रही है यह योजना तो दोस्तो ऐसे ही किसी योजना के बारे में जानकारी लेकर बहुत जल्द हम आपसे मिलेंगे लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें जय हिन जै भारा दोस्तो